क्या महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने जाली नोटों के बड़े मामलों को रफा-दफा किया? आरोप लगाया है मौजूदा मंत्री नवाब मलिक ने। क्या नवाब मलिक ने मुंबई बम धमाकों के आरोपियों से जमीन खरीदी? आरोप लगाया है पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस ने। लोकतंत्र की रवायत है कि आम वोटर अपने पूर्व सीएम फडणवीस, जो रोज फिर से सीएम बनने की कोशिश कर रहे हैं, और मौजूदा मंत्री मलिक की बातों को गंभीरता से ले, उन पर यकीन करे। और चूंकि इनकी बातों पर यकीन करना चाहिए तो क्या इनके द्वारा लगाए गए आरोपों को अंजाम तक पहुंचाना ज़रूरी नहीं है? ये आरोप इतने गंभीर है और इनमें ज़रा भी सच्चाई है तो आम आदमी किस सिस्टम के भरोसे जी रहा है? फडणवीस ने वैसे तो मलिक पर कई आरोप लगाए हैं, लेकिन एक आरोप सबसे गंभीर है, वो ये कि मलिक के परिवार से जुड़ी सॉलिडस कंपनी ने मुंबई बम ब्लास्ट के आरोपियों से ज़मीन खरीदी। इस सौदे में मुंबई के प्राइम एरिया में तीन एकड़ की करोड़ों की ज़मीन महज 20 लाख में हड़पने का आरोप है। मलिक ने सफाई दी है कि ज़मीन की खरीदी सभी नियमों के तहत की गई है। ये सौदा भले ही 2005 में हुआ हो, लेकिन आज इतने पैसों में एक छोटा मकान भी मुश्किल से मिलता है। इसके अलावा एक आम आदमी स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन के ज़रिए सरकार को रेवेन्यू भी देता है। ऐसे में इन आरोपों में तथ्य हो तो ये टैक्स पेयर से धोखाधड़ी से कम नहीं। लेकिन क्या इसकी सच्चाई सामने आएगी? ये जिम्मेदारी है फडणवीस पर कि वो इस गंभीर आरोप को मुकाम तक पहुंचाए। अब देखिए मलिक ने फडणवीस पर क्या आरोप लगाए हैं। देश में नोटबंदी के बाद महाराष्ट्र के तत्कालीन सीएम फडणवीस ने करोड़ों के जाली नोटों का मामला दबाया। आरोप है कि डीआरआई की छापेमारी में 14 करोड़ छप्पन लाख के जाली नोट पकड़े गए, लेकिन मामले को रफा-दफा कर सिर्फ आठ लाख अस्सी हज़ार की जब्ती बताई गई। ऐसे मामलों में आरबीआई, सीबीआई और एनआईए को रिपोर्ट करना ज़रूरी है। उसके बाद सीबीआई और एनआईए तय करते हैं कि मामले को किस तरह से आगे बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन मलिक का आरोप है कि मामले में जांच आगे नहीं बढ़ी, जबकि डीआरआई के सूत्रों की माने तो मामला कोर्ट में पेंडिंग है और आरोपी जमानत पर बाहर। इसके अलावा मलिक कह चुके हैं कि जिस वीडियो को ड्रग माफिया ने फाइनेंस किया उसमें फडणवीस और उनकी पत्नी नजर आई। जिस ड्रग्स के चक्कर में महाराष्ट्र की राजनीति दलदल में नजर आ रही है, उसकी छींटें जब पूर्व सीएम तक आने लगे तो आम आदमी हिल जाता है। जाहिर है नवाब मलिक को आरोप लगाकर चुप नहीं बैठना चाहिए, इसे साबित करना चाहिए ताकि पब्लिक के सामने दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। राजनीतिक उठापटक में सार्वजनिक तौर पर आरोप एक बात है, लेकिन ऐसे गंभीर आरोप लगते हैं कि सिस्टम के शीर्ष पर बैठे लोगों से भरोसा उखड़ने लगता है। ऐसे में मामला अब सियासी स्कोर सेटल करने का नहीं रहा।
अगर ये नेता इन आरोपों को साबित करने के लिए कानूनी कार्रवाई नहीं करते तो वो खुद कटघरे में खड़े हो जाएंगे और वोटर एक ऐसे दोराहे पर खड़ा होगा जहां उसे समझ में नहीं आएगा कि वो यकीन करे तो किस पर करे।